नमस्ते दोस्तों, मैं हूं ओंकार अदाटे। आप देख रहे हैं exploring insanity, ख्वाबों का सफ़र, the gear show. और नाम के अनुसार ही हम इसमें नई नई और बढ़िया चीज़ें जो हम ट्रेकिंग, कैंपिंग और हमारे रोज़ के जीवन में इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके बारे में बात करने वाले हैं। ये सीरीज़ हिंदी के साथ ही इंग्लिश और मराठी में भी अवेलेबल है और इसका इंग्लिश में पॉडकास्ट भी अवेलेबल है और जिसकी लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई है।
जूतों की तरह आवश्यक नहीं, पर हाँ, trekking poles हमें सभी प्रकार के ट्रैक पर संतुलन और स्थिरता देकर हमारा सफ़र सुखद बनाते हैं। वे ट्रैकिंग करते समय हमारे घुटने और अन्य मांसपेशियों पर होने वाले प्रभाव को कम करते हैं और इन एक्टिविटीज़ के कारण होने वाली थकान और व्यथा को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा ये टेंट पोल्स के विकल्प में भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। इस प्रकार trekking poles के कई फ़ायदे हैं। तो चलिए हमारे लिए एक योग्य ट्रेकिंग पोल कैसे चुनें ये देखते हैं। फर्स्ट, पोल्स की संख्या। trekking poles की जोड़ी या केवल एक hiking staff, ये पूर्णतः हमारी ज़रूरत पर निर्भर करता है। वैसे तो छोटे आसान ट्रैक्स के लिए hiking staff बराबर है, लेकिन लंबे मुश्किल ट्रैक्स जिसमें ज़्यादा वजनदार बैकपैक होते हैं उसके लिए trekking poles की जोड़ी ही फ़ायदेमंद है। ये trekking poles एडजस्टेबल होते हैं और आजकल कुछ poles built in camera mounts के साथ भी आते हैं, जिससे कि हम उन्हें मोनोपॉड की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और कुछ पोल्स टॉर्च लाइट के साथ भी आते हैं। तो अगर हमें ये फीचर्स चाहिए तो, तो उस विकल्प को ज़रूर चुनें। Second, locking method. वैसे एडजस्टेबल पोल्स लॉक करने के तकरीबन दो तरीके होते हैं। एक बार आपने आपके लिए बराबर लंबाई तय कर ली तो उस ट्रैकिंग पोल के हिसाब से आप ट्विस्ट लॉक या लीवर फ्लिक लॉक से उसे लॉक कर सकते हैं। दोनों ही तरीके अच्छे हैं, लेकिन मुझे व्यक्तिगत तौर पर फ्लिक लॉक मेथड पसंद है क्योंकि ये ज़्यादा आसान है और लॉक करने में कम समय लगता है। थर्ड, पोल्स की लंबाई। आइडियली जब हम trekking poles पकड़े सीधे खड़े होते हैं तब हमारे हाथ के कोनी पर नब्बे डिग्री का कोण बनना चाहिए। चढ़ाई के समय पोल्स की लंबाई को छोटा और उतरते समय trekking poles की लंबाई आवश्यकता के अनुसार बढ़ा देनी चाहिए। अगर आपकी हाइट सिक्स फीट से ज़्यादा है तो आपको ऐसे पोल्स लेने चाहिए जिसकी हाइट कम से कम एक सौ तीस सेंटीमीटर या पचास इंच या ज़्यादा है। एंड बाकी सबके लिए कोई भी रेगुलर लंबाई वाला trekking poles अच्छा है। Fourth, material.
trekking poles आमतौर पर कार्बन या एल्यूमिनियम से बने हुए होते हैं। कार्बन पोल्स लाइट वेट होते हैं और इसलिए महंगे होते हैं। इसके अलावा वो हाई प्रेशर में टूट सकते हैं, जबकि एल्यूमिनियम पोल्स ज़्यादा टिकाऊ और सस्ते होते हैं और वो हाई प्रेशर में मुड़ सकते हैं, पर ये आसानी से टूटते नहीं। ये कार्बन पोल्स के मुकाबले थोड़े भारी होते हैं।
और आगे बढ़ने से पहले ये वीडियो हमने Aldo's Adventure इनके सहयोग में बनाया है। ये सारे टॉप एडवेंचर ब्रांड प्रोडक्ट्स के मुंबई बियॉन्ड थाने रीजन के अधिकृत विक्रेता हैं और ये Dombivli में स्थित है।
और सबसे अच्छी बात, आप exploring insanity का उल्लेख करके बीस प्रतिशत तक एक्सक्लूसिव डिस्काउंट पा सकते हो उनके सभी प्रोडक्ट्स जो उनके स्टोर में उपलब्ध है और जिसकी लोकेशन लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है।
और ये सारे इंडिया में अपने प्रोडक्ट्स डिलीवर करते हैं।
फिफ्थ, ग्रिप्स। trekking poles की ग्रिप के लिए तीन ऑप्शन मार्केट में मौजूद है: फॉर्म ग्रिप, कॉक ग्रिप और रबर ग्रिप। फॉर्म ग्रिप मुलायम होते हैं और ये मॉइस्चर और पानी सोखते हैं, पर ये जल्दी टूट भी सकते हैं। कॉक ग्रिप्स। कॉक ग्रिप्स टिकाऊ होते हैं, मॉइस्चर रेजिस्टेंट होते हैं और हमारे हाथ के अनुसार मोल्ड भी हो जाते हैं, लेकिन ये थोड़े महंगे होते हैं और फॉर्म ग्रिप के मुकाबले ये थोड़े भारी भी होते हैं। रबर ग्रिप्स। रबर ग्रिप्स बर्फीले क्षेत्रों में ट्रेकिंग करने के लिए सबसे बढ़िया ऑप्शन है, पर गर्म जगहों पर ये ग्रिप्स हमारे हाथों के साथ घिसकर हमें इरिटेट करते हैं। कुछ पोल्स एक्सटेंडेड ग्रिप्स के साथ भी आते हैं, जिसके कारण हमें बार-बार पोल्स की लेंथ एडजस्ट नहीं करनी पड़ती और हम उन्हें उबड़-खाबड़ रास्तों में आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। सिक्स्थ, टिप्स। trekking poles की टिप कार्बाइड या स्टील से बनी हुई होती है और बास्केट के साथ इसे हम बर्फ या कीचड़ में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सख्त जगहों पर हमें trekking poles को रबर टिप प्रोटेक्टर्स के साथ इस्तेमाल करने चाहिए, जिसके कारण ये ज़्यादा समय तक टिकेंगे।
तो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और मैं अगला कौन सा प्रोडक्ट रिव्यू करूँ ऐसा आपको चाहिए। ये वीडियो आपके दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि इससे मुझे ऐसे अनेक वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलेगी। और अंत में इंसेनियंस, घूमते रहिए, अपना ख्याल रखें और जल्द ही मिलेंगे।